दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे यूपी प्यस्सी में बहुत सारी भर्तियां आने वाली हैं यह समल लिजे यह भर्तियां ज्यादा समय नहीं लेगी दो से तीन महीने में मलब दो से तीन महीने फॉर्म आने स्टार्ट हो जाएगा अगस्त है सेप्टेंबर त भर्तियां आने वाली है यूपी प्यस्सी में जैसे इंजीनियर के लिए आएगी डेरी से उद्धोक से आएगी क्रसी से रिलेटेड आएगी होमोपैतिक डिपार्टमेंट से आएगी और प्रोफेसर से रिलेटेड आएगी यह समल लिजे कुल मिलाके 2600 पद आने वाले है और सभी मलब यह जो प्रक्रिया है जादा समय आपका नहीं लेगी और यह जो भर्ति आने वाली किनकिन डिपार्टमेंट में आने वाली है सभी चीजों को मैं विस्तारपूरों का आपको बताऊंगा आप पूरा वीडियो देखेगा ध्यान से अंतक और तैयारी नहीं कर हैं अभी तो तैयारी में लग जाए क्योंकि क्या है कि अब भर्ति जो है चुनाओ का समय तो चुनाओ तक यह कंप्लीट जैसे भी हो कि यह कंप्लीट कराएंगे ताकि इनको एक अच्छा संकेत मिले विद्यार्थों कि तरफ से तो यह भर्ति देखिए कौन-कौन से भर्त में 2600 से अधिक पद पर कार मलब पद पदों पर कर रहा है भर्ति की तैयारी अच्छा जो भर्तियों के लिहाजा से दो माह काफी आयम होंगे इंपॉर्टेंट भी है जो लोग अभी तैयारी नहीं करें वो तैयारी में लग जाए यह ना सोचे कि अब भर्ति आई तो हम त सब्टमबर के महीने में कई नई भर्तियों के विग्यापन जारी करने करने भी जा रहा है क्योंकि चुनाओं का मुद्द भी है आवेदन की प्रक्रिया सुरू होगी और भर्ति के परणाम जारी होंगे और इंटर्वियों और लिखित परिछा आयोजित की जाएगी ठीक ह सब एक सेग्मेंट में मलब तयार हो चुका है PCSJ के 303 पदों पर भर्ति के लिए इंटर्वियों 16 गस से शुरू होने जा रहे हैं जो 28 गस को पूरे होंगे ऐसे में सब्टमबर के मत तक PCSJ का भर्ति का अंतिम चैन परिणाम जारी होनी की उमीद है अब वहीं 26 सब्टमब को समापत होगी इस बार मुख्य परिचा के पैटर्न में थोड़ा बदलाओ भी है मुख्य परिचा के वैकलपिक विसे हटा कर उनकी जगा यूपी यूपी कहा गया हाँ यूपी यूपी विसे सामान अध्यन के दो प्रशन पत्त सामिल किया जाएंगे 100 परिचातियों के लिए परिच्छा काफी महत्तपून है इसमें से पूर्ग 13 अगस्त को उत्तर प्रदेश प्रवदिक सिच्छा अध्यन सेवा परिच्छा 2021 का यूजन किया जाना है इस परिच्छा के माध्यम से वैक्ष्यात कैमिकल इंजिनिंग डेरी इंजिनिंग आटो इंजिनिंग और पुस्तकाले द्यच्छ के पदों पर बढ़ती होनी है आई यूपी प्यस्ति के अगस्त के दूसरे सप्ता में विभिन बढ़तियां की विग्यापन जारी मूंग जिसमें स्ठाप नर्स के दोजा 240 पद स्ठाप नर्स आयूर्वेद पुरुस महिला के लिए 300 पद सायक प्रसिच्ण प्रभाग राजिनियोजन संस्थान में उपनिदेशक का एक पद सामिल है वहीं अगस्त के दूसरे सप्ता में आयूज विवाग के प्रोफेसर साइंद संस्कत सिद्दान्त के एक पद और चिकिस्था सिच्छा विवाग में सहायक आचार केमेस्ट्री फर्म सब्सक्राइब होंगे आयो की और से कुछ दिनों में पहला यह सूचना भी जारी की गई थी अभविस में अपर निजी सची एपेस यानि की जो सबसे मलब वाइरल पोस्ट एक तरीके से इसके लिए लड़के काफी समय से इंतिजार कर रहें मलब यह बढ़ती ऐसी कि आठ एक्जाम का भी ज्यान होना चाहिए हिंदी जी अच्छी पकाड़न होनी चाहिए समिच्छा अधिकारी आरो और सायक अधिकारी ए आरो भरती समलित राजिकरसी सेवा परिच्छा आदी के विग्यापन भी संभावित हैं इन में से कुछ भरतियों के विग्यापन में सब्सक्राइब या अक्टूबर में सुराथ में जारी किया जा सकता है ऐसे में दो माह तक ये सिलसला लगाता जारी रहेगा ठीके दोस्तों तो ये अपडेट था और देखिए भरती का विग्यापन जारी हो अन्यता ना जारी हो अगर आप तैयारी सही से नहीं कर रहा है तो भरती का मलब नोटिपिकेशन आया और आपने तब तैयारी स्टार्ट करना जाड़का तो आप बहुल लेट हो जाएगी क्योंकि आप से अधिक कोई और भी पढ़ रहा होगा ठीके दोस्तों तो ये अपडेट है बाकी कोई भी अपडेट होगा तो मैं आपको अपडेट क कर दो